हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का। कितनी मार्च को हिंदी का पेपर लिख दो कमेंट बॉक्स में जल्दी से, पता भी है या नहीं है? आ जाइए तो फिर लाइव क्लास में। 6 मार्च को है भाई, 6 मार्च का हिंदी का पेपर किस प्रकार आपका आने वाला है। MP बोर्ड परीक्षा पेपर 2023-24 का हिंदी का पेपर पहला रहेगा, 23-24 का, ठीक है। पहला पेपर में यदि आपने धमाका करा और अगर आपने पेपर को अच्छे से दिया तो यूँ मान के चलिएगा कि आपके सारे के सारे पेपर बहुत ही अच्छे जाने वाले हैं। आइए स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर आपकी वार्षिक परीक्षा 2023-24 को लेकर हिंदी के पेपर का पूरा सॉल्यूशन ए टू जेड प्रश्नों के आंसर हम देखेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर 1, सही विकल्प चुनकर लिखिए। प्रश्न कह रहा है छायावाद के जनक माने जाते हैं। बताइए छायावाद के जनक कौन माने जाते हैं। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि छायावाद के जनक कौन माने जाते हैं, तो यहाँ पर बच्चों आपका आंसर होगा जयशंकर प्रसाद को छायावाद का जनक माना जाता है। वैसे निराला भी छायावाद के कवि हैं, सुमित्रा नंदन पंत भी है, लेकिन जनक की बात आई है तो जयशंकर की बात करेंगे, जा से जयशंकर। ब्रिटिश राज का गहना थी, बताइए ब्रिटिश राज का गहना थी तो कौन थी? हथकड़ियाँ। हथकड़ियाँ आपका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म क्या कहलाते हैं। बताइए काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो धर्म है वो क्या कहलाते हैं। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा बच्चों वो होगा हथकड़ियाँ। हथकड़ियाँ तो हमारा ब्रिटिश राज का गहना था, लेकिन काव्य की शोभा बढ़ाने वाले अलंकार आपके कहलाते हैं, है ना। सही साठ देखिएगा यहाँ पर आ, किसी प्रकार कोई दिक्कत आ रही हो वीडियो को देखने में, क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, अच्छे से आपको नज़र आएगा। आ, मैं अब पुस्तकों के भीतर था, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा इस वाक्य का अर्थ बताता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा लेखक पुस्तक पढ़ने में रम गया था, ये आपका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। बताइए रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा रचना के कितने बच्चे, 3 बच्चे, सरल, संयुक्त और मिश्रित, ये रचना के बच्चे होते हैं, ठीक है। मतलब बच्चे नहीं होते हैं, मतलब ये ट्रिक है याद करने की। रचना के कितने बच्चे, 3 बच्चे।
अगला क्वेश्चन, मृत्यु का तरल दूत कौन था? तो बताइए यहाँ पर मृत्यु का तरल दूत कौन था? तो इसका जो आंसर होगा बच्चों उसका इसका आंसर हो जाएगा तेज गति से आता बाढ़ का पानी मृत्यु का तरल दूत था। अगला प्रश्न देखेंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी कैसी है? काली। अगला क्वेश्चन, कामा श्रृंगार रस का स्थायी भाव है, तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव है उसका नाम है रति। रति आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, कामायनी एक है, तो कामायनी एक है क्या है? आंसर होगा महाकाव्य। अगला क्वेश्चन, ढांडे तिब्बत में सबसे की जगह है? खतरे। खाली स्थान में क्या लिखेंगे आप? खतरे। रचना के आधार पर वाक्य के तीन प्रकार होते हैं। हम हाथी पे हल ना जुतवाया करते, हम पे बेल है। आगे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपकी जोड़ी है, ठीक है। जोड़ी आप देखेंगे बच्चों तो जोड़ी में आप क्या देखेंगे? लहले पालक, तो इसका उत्तर महमे धनिया। चौबीस मात्राओं का छंद जो होता है वो होता है दोहा। ढांडे तिब्बत में है, जूरी का साला गया। मात्र ही भर क्या है निपात शब्द? रीढ़ की हड्डी, जगदीश चंद्र माथुर। आगे बात करेंगे हम सत्य फत्य की, ठीक है। तो देखिए, गोपी श्री कृष्ण की तरह मोर पंख का मुकुट धारण करने को तैयार नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा? असत्य, क्योंकि तैयार है। अस्थिर मनोविकार स्थायी भाव कहलाते हैं, असत्य, क्योंकि संचारी भाव कहलाते हैं। हीरा और मोती गया के बेल थे, असत्य। सूर्य का तत्सम चंद्रमा है, असत्य। लेखिका मृदुला गर्ग की परदादी लीक पर ही चलती थी, असत्य। रिलीफ डॉक्टर ने कुत्ते को नाव में बिठा लिया था, सत्य। अगला प्रश्न, एक वाक्य में उत्तर देना है। ब्रिटिश राज का गहना क्या है? तो उत्तर क्या होगा? हथकड़ियाँ। बिना पूर्वापर संबंध के स्वयं में पूर्ण होने वाला काव्य क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है मुक्तक काव्य। सांवले सपनों की याद पाठ के लेखक का क्या नाम है? जाकिर हुसैन। पंचामृत में कौन सा समास है? आंसर हो जाएगा द्विगु। ऊंची दुकान और फीका पकवान का क्या अर्थ है? अधिक दिखावा करना। आपके पाठ्यक्रम में फणीश्वरनाथ रेणु की रचना कौन सी है? तो उसका नाम है इस जल प्रलय में, जो कहाँ का है? कृतिका का पाठ है। ठीक है, बाकी क्वेश्चन आप यहाँ पर देखेंगे स्क्रीन पर, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं बच्चों। इसी प्रकार मैं आप लोगों के लिए आगे भी वीडियो लेकर आने वाला हूँ। सभी बच्चे, है ना, सभी बच्चे ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिएगा। अगर आपको प्रश्न नंबर छः से लेकर तेईस तक का सॉल्यूशन चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में <clears throat> लिंक दे रखी है हमने, उस वीडियो पर क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए आंसरों का और पेपर का, तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उससे जुड़ जाओगे, वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह मिलता रहता है। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर सत्रह अठारह सभी देख सकते हैं। इन प्रश्नों को एक बार आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि ये प्रश्न हैं आप लोगों के लिए बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण, जो आप लोगों को सफलता की ओर लेकर जाएंगे। ये पूरा क्वेश्चन पेपर था जिसका सॉल्यूशन हमने करा है। अगर आपको छः से लेकर तेईस तक उत्तर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन वाला वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप क्या करेंगे, टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आगे भी वीडियो मिले आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी की बटन कॉल पर कर लेना, जिससे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो देर किस बात की, सभी चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि वो भी अच्छा कर सकें और वो भी इस बार अच्छे परसेंट के साथ पास हो जाएं। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।